नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका क्रिकेट मूट की एक नहीं वीडियो में दोस्तों वन्डे विश्यू कप के 29 मैच में भारत ने गत्व जिता इंग्लेंड को 100 रन से हरा दिया है वहीं दोस्तों लक्नाव के एकॉनर स्टेडियम में इंग्लेंड की कप्तान जॉल्ड बडलर ने टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का फैसला किया तो वहीं भारत ने मात्र 50 ओवर में 9 विकेट के नुपसान पर 229 रन आये और वहीं भारत की तीम अब सामी फाइनल में जगा बनाने की करीब पहुँच गई है तो वहीं इंग्लेंड की टीम टूर्नमेंट से बाहर होने की करगार पर आ गई है और दोस्तों बता दे जस्पिर बिम्रा ने 35 वे ओबर की 5 वी गेन मर मार्क वुट को क्लीन बूर्ड करके इंग्लेंड की पारी को समेट दिया उसके बाद वुट ने एक ही गेन का सामना किया और वो खाता भी ना खोल पाया तब ही दोस्तों डेविट मिली दूसरे चोर पर शुल रमिना कर नाबाद रहे और वुट के आउट होते ही टीम इंडिया ने मैच को अपने नाम कर लिया जिसके बाद उसने इंग्लेंड को सौरेंट से हरा दिया और दोस्तों इस जीत के साथ ही भारत के अब 6 मैचों में से 12 अंक हो गए है और वहीं वह से 9 अंक पहुंचने के बहुत करीब है तो वहीं दूसरी ओर इंग्लेंड को 6 मैचों में पांच भीस으면 मिली है नमनाए तो वहीं जवाब में इंग्लेंड की 34 अबलब 5 ओवर में 129 पर टीम संबन गई और बारत की गेंदबाजों ने शांदर प्रसंद किया और वहीं दोस्तों इंग्लेंड के बल्लेबाजों को टिकने नहीं दिया और न्यूजिलेंड के खिलाफ 5 विकेट लेने वाले म मुहमद शवी ने इस मकाबले में घादा गेंदबाजी करी और चार विकेट अमने वहीं नाम करे तो वहीं दोस्तों आनुदूवी जस्परित बुम्रा ने तीन विकेट अटकाए और कुल्दी बिल्दी व्यादव को दो तो वहीं दोस्तों रवेंदर जड़ेजा को एक स